नमस्कार, आज हम बनाएँगे कैल्शियम, आयरन, विटामिन, प्रोटीन से भरपूर मसाला गुड़, जो आप सर्दियों में रात में एक गिलास दूध के साथ एक पीस खाने से आपको जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द, घुटनों का दर्द, थकान दूर होती है और साथ में बहुत सारे विटामिन्स मिलते हैं, जिसके कारण आपको सर्दी खांसी दूर हो जाती है। यहाँ पे ली है मैंने एक किलो गुड़। मसाला गुड़ बनाने के लिए गुड़ को मैं इस तरह से काट रही हूँ। गुड़ में अच्छी मात्रा में आयरन होने के कारण ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक है। मैंने गुड़ को काट ली है। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गरम कर ली है और मैंने ली है 200 ग्राम मूंगफली। मूंगफली में अच्छी मात्रा में protein, calories, carbs, fibre, fat अच्छी मात्रा में होने के कारण ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा माना गया है और इसमें ओमेगा थ्री, ओमेगा सिक्स जैसे बहुत सारे विटामिन्स होते हैं। ये भुन चुका है, इसको मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक प्लेट में। और यहाँ पे मैंने ली है पचास ग्राम आलमंड। आलमंड में भी protein, fibre, calcium, magnesium, iron, vitamin E, riboflavin जिसको विटामिन बी सिक्स भी बोला जाता है, पोटेशियम, कॉपर अच्छी मात्रा में होने के कारण ये हमारे दिमाग को भी बहुत ही तेज करता है और हमारे शरीर के लिए भी ये बहुत ही अच्छी है। तो हमें आलमंड ज़रूर लेना चाहिए। तो आलमंड भी फ्राई हो चुके हैं, अब मैं इसको निकाल देती हूँ। और यहाँ पे मैंने ली है पचास ग्राम सूखा नारियल, जिसको गोला भी बोला जाता है। इसमें अच्छी मात्रा में आयरन होते हैं और बहुत सारे विटामिन्स होते हैं इसमें, तो ये भी हमारे शरीर के लिए भी काफ़ी अच्छा है। तो इन सारी चीज़ों को हमें ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए अपने डाइट में। साथ में मैं ये जो मसाला गुड़ बना रही हूँ, इसमें इन सब चीज़ों को मिक्स करने के कारण ये बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे मैंने ली है जो सफ़ेद तिल होता है और सौंफ, दो चम्मच सफ़ेद तिल और एक चम्मच मैंने ली है सौंफ। तिल भी सर्दियों में काफ़ी अच्छा होता है हमारे शरीर के लिए और ये सौंफ जो है आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, कम ज़्यादा, इससे अच्छा एक एरोमा आता है मसाला गुड़ में। और ये जो मूंगफली, इसका छिलका आप इस तरह से बहुत ही आसानी से उतार सकते हैं। और मैं इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक मिक्सिंग जार में। छिलका उतारने के बाद अब मैं इसको दरदरा सा पीस लूँगी।
साथ में मैं डाल रही हूँ ये सूखा नारियल और आलमंड दोनों को मैं साथ में पीस लेती हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये मैंने पाउडर बना ली है। अब यहाँ पे मैंने एक प्लेट ली है। प्लेट में मैंने ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा के इसको ग्रीस कर ली है। अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दी थी। कढ़ाई गर्म हो चुका है तो मैंने डाल दी एक चम्मच देसी घी और साथ में ये जो गुड़ है इसको हम डाल देते हैं। और इसी तरह से हम इसको चलाएंगे। कुछ ही मिनट चलाने के बाद ये अपने आप ही पिघलना स्टार्ट हो जाएगा। इसमें हम पिघालने के लिए कोई पानी का यूज़ नहीं करेंगे। अगर हम यहाँ पे पानी का यूज़ करेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा और बाद में बहुत ही टाइट हो जाएगा, जो हम खा भी नहीं पाएंगे। ये आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक पिघल चुका है। तो मैं इस तरह से इसको जो बड़े टुकड़े उसको भी तोड़ देती हूँ। अब मैंने कर दी है गैस की फ्लेम को ऑफ़, क्योंकि हमें बहुत देर तक गैस नहीं जलाना है। अगर ऐसे गैस जला दिए तो ये काफ़ी टाइट हो जाएगा और इसको खा नहीं सकेंगे। तो ये जैसे पिघलता है हमें गैस को तुरंत ही ऑफ़ कर देना है। और यहाँ पे मैंने लिए पीनट का पाउडर और ये बादाम और कोकोनट का पाउडर, साथ में मैंने तिल और सौंफ को भी डाल दी है। मैंने यहाँ पे लिए आधा चम्मच इलायची का पाउडर, आधा चम्मच मैंने लिए नटमेग, जिसको जायफल भी बोला जाता है, उसका पाउडर है। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। याद रखें कि गैस की फ्लेम को मैंने पहले ही ऑफ़ कर दी है। बनाने में भी बहुत ही आसान और खाने में तो ये मुंह में जाते ही घुल जाता है। तो ये आप देख सकते हैं ये रेडी है, मैंने इसको निकाल दी है और प्लेट भी रेडी है। तो अब हम इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं प्लेट में। अच्छे से सेट हो कर दूंगी और आप चाहे तो इसको लड्डू भी बना सकते हैं। अगर आपको इस तरह से नहीं बनाना है तो आप इस तरह से लड्डू बना के भी इसको रख सकते हैं। ये आराम से आपको तीन से चार महीना तक चल जाता है। आप अपने फैमिली के हिसाब से बना सकते हैं। ये आप देख सकते हैं मैंने इसको सेट कर दी है। अब मैं ले रही हूँ एक चक्कू और इसको कट लगा देती हूँ। जब ये गर्म हो जाएगा तो हम इसको ठंडा हो जाएगा तो कट नहीं लगा पाएंगे, इसलिए हम इसको गरम गरम ही काट देते हैं। काट देते हैं और सेट होने के लिए रख देंगे।
ये कट हो चुकी है। मैं अब इसको रख देती हूँ एक घंटे के लिए इसी तरह सेट होने के लिए। एक घंटे बाद ये सेट हो चुका है तो अब हम इसको हल्का सा कट लगा देंगे क्योंकि हल्का फुल्का तो जैन हो ही जाता है तो इसको करना बहुत ही ज़रूरी है। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए, इससे सबसे पहले मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो इस तरह से आप मसाला गुड़ बना के इस सर्दी में एंजॉय कर सकते हैं अपनी फैमिली, अपनी फ्रेंड्स के साथ। और आप जब बच्चों को दे रहे हो तो आधा गुड़ ही दे सकते हैं, या आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बना है। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले वीडियो में।